Hey everyone, welcome back to the channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, खासकर लड़कियों के लिए। जितनी भी बेटियां हैं, सीबीएसई ने उनके लिए एक स्कीम जारी की है, जो कि हर साल सीबीएसई इस स्कीम को लेकर आता है। और इस स्कीम के तहत आप लोगों को फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ जो है वो मिलेंगे। तो चलो हम लोग जान लेते हैं कुछ बातें, जिसमें मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि ये जो पाँच सौ रुपये पर मंथ की जो स्कीम है वो किस बच्चे के लिए है और कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकता है। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन होगी या कोई भी अपडेट होगी आप लोग के लायक, तो आप लोगों को लगातार मिलती रहेगी। और वीडियो को और भी लोगों के साथ शेयर कर देना ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि सीबीएसई ने एक स्कीम जारी करी है, मेरिट को, मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम। इस स्कीम के तहत सीबीएसई ने यह कहा है कि जितनी भी लड़कियां हैं, अगर वो लड़कियां क्लास टेंथ पास आउट कर चुकी हैं, ठीक है, online application of CBSE merit scholarship scheme for single girl child who has passed class 10th in 2021। जिस भी लड़कियों ने अपनी क्लास टेंथ 2021 में पास आउट करी है उन लड़कियों के लिए, और मतलब 2021 में अगर उन्होंने टेंथ पास आउट करी है और अब वो इलेवेंथ में पढ़ रही हैं, ठीक है, तो दोनों के लिए है। और साथ में है कि अगर जिसको 2020 में स्कॉलरशिप मिली थी ये वाली, तो वो अपने सर्टिफिकेट को रिन्यू भी करा सकती है। होता क्या है कि ये जो स्कॉलरशिप है इसमें दो साल तक स्कॉलरशिप मिलती है। अगर आपने क्लास टेंथ पास आउट करी है तो आपकी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की ट्यूशन फ़ी के लिए आपको पर मंथ पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं, यानी कि एक साल के लगभग कितने हो गए, छः हज़ार या पाँच हज़ार मान लो, दो महीने अगर ऑफ भी रहता है गर्मी की छुट्टियाँ, तो पाँच हज़ार एक साल और पाँच हज़ार अगले साल, यानी कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ में कुल मिला के दस हज़ार रुपये मिलते हैं। लेकिन मिलते किसको हैं, जो single girl child होती है उसको, यानी कि अपने मम्मी पापा की इकलौती संतान है और वो लड़की है तभी मिलेगा, ठीक है। और साथ में इसको आप लोग अप्लाई कैसे कर सकते हो, इसको आप लोग C B S E W W dot C B S E dot G O V dot in या फिर कि W W dot C B S E dot N I C dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट जो अप्लाई करने की वो है सत्रह जनवरी 2022। तो 17 जनवरी 2022 से पहले आप लोग अप्लाई कर दीजिए। कमेंट सेक्शन में बता देना कि कितने बच्चे हो जो अप्लाई करना चाहते हो, तो फॉर्म वगैरह कैसे फिलअप होंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, उसके रिगार्डिंग मैं एक और वीडियो लाके आप लोग को सारी चीज़ें जो है वो समझा दूंगा। तो I hope आप सभी को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, तो शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। अगेन बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। कोई भी स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग अगर आप लोगों के लिए प्रोग्राम आता है, कोई भी स्कीम आती है, तो आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगा। Thank you for watching the video.